Wheat grass को एक superfood कहा जाता है क्योंकि इसमें कई तरीके के एंटीऑक्सीडेंट जैसे vitamin A, vitamin C, vitamin K और विटामिन B6, इसके अलावा इसमें कई मिनरल्स जैसे जिंक, सेलेनियम और इसमें प्रोटीन भी रहता है। तो क्या आप जानना चाहेंगे कि wheatgrass को हम हाइड्रोपोनिकली विदाउट सॉइल कैसे लगा सकते हैं? wheatgrass को बगैर मिट्टी के hydroponic system में जो आपके घर में ही बड़े सस्ते साधनों से बन जाएगा, उसमें कैसे लगाना है, इसके लिए आप इस वीडियो को आखिरी तक देखिए।
ऑर्गेनिक गार्डनिंग को बढ़ावा देने के लिए आप इस वीडियो को सभी सोशल मीडिया पर ज़रूर शेयर कीजिएगा।
इस तरीके से wheatgrass को लगाने में ये फ़ायदा है कि आप इसको जड़ और इसका जो ऊपरी हिस्सा है, इसका दोनों का इस्तेमाल आप खाने के रूप में कर सकते हैं।
हाइड्रोपोनिकली या बगैर मिट्टी के wheatgrass लगाने के लिए सबसे पहले मैं कुछ गेहूं के दाने ले लूँगा और फिर इसको मैं रात भर पानी में भिगा के रख दूंगा। जब ये थोड़े फूल जाएंगे तो उसके बाद इसको हम अंकुरन होने के लिए रख देंगे। फिर जो बास्केट हमने हाइड्रोपोनिक के लिए चूज़ करी है जिसमें कि हम wheatgrass को लगाएंगे, उसमें इसको फिर ट्रांसफ़र कर देंगे। तो अब मैं इसको पानी डाल के रात भर के लिए रख देता हूँ। तो अब मैं इसमें इतना पानी डाल देता हूँ कि जिससे ये जो हमने गेहूं के दाने लिए थे वो डूब जाएं और हम इसको रात भर ऐसे ही छोड़ देंगे, जिससे ये रात भर पानी में रखे होने के कारण थोड़े फूल जाएंगे। फिर इसका इस्तेमाल हम हाइड्रोपोनिक्स में करेंगे। हाइड्रोपोनिक्स के द्वारा बगैर मिट्टी के ज्वारे लगाने के लिए जो गेहूं मैंने अलग से छांट के रखे थे उसको रात भर भिगा दिया था और अब ये काफ़ी फूल गए हैं और इसको अब मैं थोड़ा सुखा कर अंकुरण होने के लिए रख दूंगा। फिर इसको जो हमने हाइड्रोपोनिक्स में जो बास्केट यूज़ करेंगे वहाँ पर इसको रख दूंगा। फिर उस बास्केट में ये गेहूं के ज्वारे या wheatgrass आपके खाने के लिए तैयार हो जाएगा। फिर wheatgrass को हाइड्रोपोनिकली कैसे उगाना है या आगे अब आपको मैं वीडियो में बताऊंगा। जो रात भर भीगे हुए वीट के सीड थे उसको अब मैं स्प्राउट मेकर में ट्रांसफ़र कर देता हूं। तो यहाँ पर ये करीब 1 से 2 दिन रहेंगे और फिर 24 से 48 घंटे बाद इसमें से स्प्राउट होने लगेगा और फिर हम जो हाइड्रोपोनिक्स के लिए हमने बास्केट सेलेक्ट करी थी उसमें इसको ट्रांसफ़र कर देंगे। फिर उस बास्केट में हाइड्रोपोनिकली ये व्हीट ग्रास बगैर मिट्टी के बड़ी होगी। अगर आपके पास स्प्राउट मेकर ना हो तो आप किसी गीले कपड़े में भी गेहूं के स्प्राउट तैयार कर सकते हैं, और या चाहे तो आप ऐसे ही स्ट्रेनर में गेहूं को गीले करके रख सकते हैं, फिर इसको एक कपड़े से रख देंगे तो इसमें भी आपके स्प्राउट तैयार हो जाएंगे। फिर आप हाइड्रोपोनिक्स वाली बास्केट है उसमें इसको ट्रांसफ़र कर दीजिए, वहाँ पर गेहूं या व्हीट ग्रास की आगे ग्रोथ होती रहेगी। जो व्हीट ग्रास को भिगाने के लिए हमने गेहूं रखे थे, अब उसको रखे हुए करीब 24 घंटे हो गए हैं या एक दिन हो गया है। तो अब मैं इसको खोल के आपको बताता हूं कि इसमें स्प्राउटिंग हो रही है या नहीं। तो आप खोल के देखते हैं। तो जैसे आप देख रहे हैं इसमें स्प्राउटिंग होने लगी है। जब इन स्प्राउटेड गेहूं की लंबाई करीब 1 इंच हो जाएगी, लगभग इतनी, जब इनकी लंबाई करीब 1 इंच हो जाएगी तो इन गेहूँ को मैं व्हीट ग्रास उगाने के लिए हमने जो हाइड्रोपोनिक्स में जो बास्केट सेलेक्ट करी थी वहाँ पर इसको ट्रांसफ़र कर दूंगा। तो अभी हम करीब एक दिन और वेट करते हैं, इसको मैं हाइड्रोपोनिक्स वाली बास्केट में ट्रांसफ़र कर दूंगा। तो मैं इसको अब दोबारा ढक के रख देता हूँ और हम एक दिन बाद फिर देखेंगे कि इसकी ग्रोथ कैसी होती है।
तो इस व्हीट ग्रास को अब इसमें रखे हुए 2 दिन हो गए हैं और अब मैं इस ढक्कन को हटा के देखता हूँ कि इसकी जो स्प्राउट हुए उसकी लंबाई कितनी हुई है। तो लगभग ये 1 इंच का हो गया है, जैसे आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे होंगे। तो अब सही समय है जब हम इसको जो बास्केट है हाइड्रोपोनिक वाली वहाँ पर इसको शिफ्ट कर दें। हाइड्रोपोनिक तरीके से व्हीट ग्रास को लगाने के लिए मैं 2 बास्केट का इस्तेमाल करूँगा। एक में कोई जाली नहीं है और दूसरी वाली है उसमें जाली है। तो इन दोनों के बीच में एक गैप रहता है जिससे कि जो रूट्स उगेंगी जब व्हीट ग्रास की तो वो पानी में मर्ज हो जाएंगी। तो इसी तरीके से आप भी जब हाइड्रोपोनिकली बगैर मिट्टी के व्हीट ग्रास लगाएं तो दो तरीकों की बास्केट का इस्तेमाल कीजिए। तो अब मैं जो स्प्राउटेड करे हुए गेहूं थे उनको इस बास्केट में डाल दूंगा और पहले मैं जो जालीदार बास्केट है उसको रखूंगा और इसके ऊपर जो स्प्राउट मेकर में हमने गेहूं स्प्राउटेड होने के लिए तैयार करने के लिए रखे थे उनको इसमें इस बास्केट में डाल दूंगा और फिर इसको मैं इवनली फैला दूंगा जहां पर
ये अच्छे से फिर उगने लगेंगे। मैं अब एक फोर्क की मदद से भिगाए हुए गेहूं को इवनली स्प्रेड कर देता हूं ताकि इसमें कोई गुच्छे ना बने। और जब आप इसको गेहूं को स्प्राउट करने के लिए भिगाएं तो इसको अच्छी तरह धोइए, नहीं तो इसमें आगे जाके फंगस होने की संभावना हो सकती है। इसलिए इसको अच्छी तरीके से भिगाने के पहले हाथों से मलिए, जो भी इसमें धूल या और कोई कण होगा वो उससे साफ हो जाएगा। फिर आपको फंगस की शिकायत इस बास्केट में नहीं रहेगी। और आगे मैं वीडियो में बताऊंगा कि अगर फंगस हो भी जाती है किसी कारणवश तो आप उसको किस तरीके से इस बास्केट से हटा सकते हैं, वो तरीका मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा। और धीरे धीरे अब ये स्प्राउटेड गेहूं की ग्रोथ इस बास्केट के अंदर होने लगेगी और आपको रोज़ इसमें सुबह शाम बीच बीच में स्प्रे करते रहना है पानी का, जिससे कि इसमें नमी बनी रहे। और अब ये इसको स्प्रेड करने के बाद मैं इसको एक किसी गीले कपड़े से ढक दूंगा ताकि इसमें नमी बनी रहे और वो अच्छी तरीके से उगेंगी। तो कुछ दिन हम इसको फिर एक ढके हुए कपड़े से रखेंगे, उसके बाद हम इसको फिर धूप में रख सकते हैं, जहां पर इसकी पत्तियां फिर और ज़्यादा हरी हो जाएंगी। इसलिए धूप में रखना भी इसको ज़रूरी है।
तो गेहूं को इस बास्केट में ट्रांसफ़र करें अब 5 दिन हो गए और अब मैं इस कपड़े को हटा के देखता हूं कि इसकी ग्रोथ कैसी है। तो जैसे आपको दिखाई दे रहा है ये कुछ ग्रीनिश होने लगा है। तो अब ये धूप में रखने के लिए तैयार है ताकि इसकी पत्तियां और ज़्यादा हरी हों। तो इसलिए अब आप इसको धूप में रख सकते हैं। और इसको मैं हटा के देखता हूँ कि पानी कैसा है। तो पानी भी काफ़ी मात्रा में है इसमें। तो आप चाहें तो आप इसमें जो पिसी हुई कॉफ़ी है वो डाल सकते हैं, जिससे ये और जल्दी ग्रो होगा। और अगर इसमें आपको कोई फंगस नज़र आए ऊपर या नीचे, तो सबसे पहले तो आप जब गेहूं को भिगाएं रात भर के लिए तो उसको अच्छी तरह से वॉश करें। और अगर आपको यहाँ कहीं फंगस नज़र आए तो उसको स्प्रे बोतल की मदद से थोड़ा वॉश कर दीजिए तो फंगस निकल जाएगा। यदि पानी में से कोई आपको स्मेल आए तो उस पानी को चेंज कर दीजिए, जिससे ये ख़राब ना हो। तो अब ये धूप में रखा जा सकता है। फिर आगे ये धूप में रखने से जल्दी ग्रो होगा और ये पूरा ग्रीनिश हो जाएगा। तो
कॉफ़ी का इस्तेमाल जब आप खाद के रूप में करें हाइड्रोपोनिक बास्केट में देने के लिए, जो हम व्हीट ग्रास में डालेंगे, तो उसके लिए पहले आप कॉफ़ी को एक कप में ले लीजिए और उसमें से थोड़ा सा पानी मिलाकर उसको अच्छी तरीके से डिसॉल्व करिए। तो इसको आप अच्छी तरीके से डिसॉल्व करिए ताकि इसमें कोई पार्टिकल ना रहे। ये पूरी तरीके से डिसॉल्व हो जाना चाहिए।
उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि इसको कैसे हमें जो हमने व्हीट ग्रास लगाई है उसमें देना है। तो इसको अच्छी तरीके से कुछ देर डिसॉल्व करते रहिए और कुछ देर के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए। जब ये अच्छी तरीके से डिसॉल्व हो जाएगा तो हम इसको व्हीट ग्रास में ऐसे फर्टिलाइज़र देंगे। तो मैंने इस कॉफ़ी को इस कप में 10 मिनट रख दिया था और इसको मैंने ऐसे स्टीयर करा तो ये कॉफ़ी अच्छी तरीके से पानी में डिसॉल्व हो गई है। अब मैं आपको बताऊंगा कि कॉफ़ी वाली फर्टिलाइज़र को हाइड्रोपोनिक में कैसे इस्तेमाल करना है। तो मैं इस हाइड्रोपोनिक्स बास्केट में जो कॉफ़ी का सॉल्यूशन तैयार करा था उसको और डाइल्यूट करने के बाद मैं इस नीचे वाली बास्केट में जो पानी से भरी हुई है उसमें कॉफ़ी को डाल दूंगा। तो सबसे पहले मैं ये करीब 4 ml इसमें कॉफ़ी का सॉल्यूशन होगा, इसको और डाइल्यूट करने के बाद इसको मैं और डाइल्यूट कर अच्छे से मिक्स कर लेता हूँ। और अब मैं इस सॉल्यूशन को डाइल्यूट करने के बाद जो नीचे वाला पोर्शन था उसमें डाल दूंगा और इसको अच्छे से फैल जाए कॉफ़ी, इसलिए मैं इसको भी इसमें मिक्स कर देता हूँ। और अब ये बास्केट को दोबारा यहाँ पर रख देता हूँ। तो ये कॉफ़ी है इस हाइड्रोपोनिक सिस्टम के लिए बहुत ही अच्छा एक लिक्विड खाद है, जिससे आपके व्हीट ग्रास हाइड्रोपोनिकली बहुत अच्छे बढ़ेंगे, उसकी ग्रोथ काफ़ी अच्छी होगी। तो अब ये धूप में रखने के लिए ये बास्केट तैयार है, जहाँ पर इसकी और आगे ग्रोथ होगी और ज़्यादा ये ग्रीन हो जाएंगी इसकी पत्तियाँ। और जो बची हुई कॉफ़ी का सॉल्यूशन है उसको आप आगे यूज़ करने के लिए इसको फ्रिज में रख सकते हैं। तो मैंने इस बास्केट को अब धूप में रख दिया है। तो मॉर्निंग की धूप बहुत अच्छी रहती है इसके लिए। करीब सुबह वाली धूप में आप इसे 2 से 2.5 घंटे के लिए रख दीजिए बाहर और फिर इसको आप वापस शेड में ले जाइए। अगर आपके खिड़की से धूप आती है सुबह वाली तो वहाँ पर भी आप इसको रख सकते हैं। और धूप में रखने से इसका जो रंग है और डार्क ग्रीन हो जाएगा और फिर इसकी ग्रोथ भी तेज़ी से होगी। व्हीट ग्रास को कुछ समय के लिए धूप में रखना क्यों ज़रूरी है, इसका डिफरेंस आप खुद देख सकते हैं। तो जैसे आप देख रहे हैं ये वाली बास्केट को मैंने धूप में नहीं रखा था और आज सुबह ही इसको धूप में रखा है। और ये वाली बास्केट है, इसको मैंने एक दिन पहले धूप में रखा था। तो आप देख रहे हैं कि दोनों के पत्तों के कलर में बहुत डिफरेंस है और ये काफ़ी हरा दिख रहा है और ये वाला येलोइश है।
तो इस व्हीट ग्रास में न्यूट्रिएंट की मात्रा बढ़े, इसलिए इसको कुछ समय के लिए धूप में ज़रूर रखना चाहिए। धूप में रखने के लिए सबसे अच्छा समय सुबह का है। जो सुबह वाली धूप है वो इन व्हीट ग्रास के लिए बहुत अच्छी रहती है, इसलिए आप सुबह 2 से 2.5 घंटे के लिए इसको धूप में निकाल कर रख सकते हैं। फिर आप चाहें तो इसको शेड में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो इस Superfood Wheat grass को इस बास्केट में रखे हुए 7 दिन हो गए हैं और अब ये व्हीट ग्रास आपके इस्तेमाल के लिए तैयार है। और इसका इस्तेमाल करना आपके हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा रहता है, क्योंकि इसमें कई एंटीऑक्सीडेंट रहते हैं और कई एंटी कैंसर एलिमेंट भी पाए जाते हैं। तो इसमें एंटीऑक्सीडेंट एलिमेंट में इसमें विटामिन ए, विटामिन सी और विटामिन के रहता है। साथ ही इसमें आपको विटामिन B6 भी मिल जाएगा और कुछ मिनरल्स जैसे सेलेनियम और पोटेशियम, जिंक भी इसमें आपको मिल जाएंगे व्हीट ग्रास में। और साथ में इसमें कुछ प्रोटीन भी रहता है, तो ये आपके इम्यून सिस्टम के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। इसीलिए इसको सुपर फूड कहा जाता है, क्योंकि ये आपकी ओवरऑल हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा रहता है। तो इस तरीके से आप भी इसको कई बास्केट में लगाएं हाइड्रोपोनिक तरीके से, क्योंकि ये बड़ा ही चीप है और इसको आप आसानी से हर दिन के लिए तैयार कर सकते हैं। आप 7 या 8 बास्केट में ऐसे स्प्राउट करके रख दीजिए, फिर हर दिन के लिए ये व्हीट ग्रास आपकी फैमिली के लिए आपको तैयार मिलेगा। तो ऐसे आप व्हीट ग्रास को अलग अलग दिन के लिए अलग अलग हाइड्रोपोनिक बास्केट में लगा सकते हैं। तो जैसे देख रहे हैं आप, ये अलग अलग सीक्वेंस में ये हर दिन की इसमें आपको ग्रोथ भी नज़र आ रही होगी। तो इस तरीके से आप अपने घर में ही व्हीट ग्रास को उगा के उससे उसका जूस बना सकते हैं या और किसी अन्य तरीके से इस व्हीट ग्रास का यूज़ कर सकते हैं।
Superfood Wheat grass को बगैर मिट्टी के hydroponic system में घर पर ही लगाने वाला वीडियो आपको कैसा लगा? आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और इतनी अच्छी जानकारी देने के लिए इस वीडियो को एक लाइक तो बनता है, इसलिए इस वीडियो को लाइक कीजिएगा। साथ में इस Superfood Wheat grass वाले वीडियो को अन्य गार्डनिंग करने वालों से शेयर जरूर कीजिएगा और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो के साथ अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी और जानकारी के साथ, तब तक आप अपने घर में गार्डनिंग करते रहिए।